दोस्तों ये वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप ECO थ्रू सप्लाई कर रहे हो, यहाँ पे जब मैं ECO बोल रहा हूँ तो ECO का मतलब है अगर आप Amazon या फिर Flipkart के थ्रू कोई गुड्स बेच रहे हैं तो वो वाले केस में आपको आपकी टैली की एंट्री कैसे करनी है वो आज की वीडियो में बताई जाएगी। वैसे ऑलरेडी ये एंट्री है वो मैंने करके रखी हुई है क्योंकि काफ़ी कम टाइम उसमें लगे, अदरवाइज़ मैं एक एक लेजर बनाता जाऊंगा तो उसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा जाएगा। ओके, तो मैंने ऑलरेडी वो एंट्री बना के रखी हुई है। मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा सभी चीज़ें कैसे कौन सा लेजर बनाना है, वो भी कब बनाना है, वो भी एक्सप्लेन करूंगा। ओके, तो हमने ऑलरेडी ये एंट्रीज करके रखी हुई है। तो समझ लीजिए कि हमने कोई माल बेचा है Amazon के थ्रू, ओके, और वो माल है यहाँ पे जो डिटेल देख रहे हो आपसे, जैसे सेल्स वाउचर में आप भी जब भी कोई माल बेचोगे Amazon के थ्रू तो आपको सेल्स वाउचर में जाना है, आपकी जो भी डेट है वो एंटर करना है, फिर आपको एक लेजर क्रिएट करना है पार्टी के नाम पे। ये वाला व्यू आपके आ, आपका जो भी सेल्स वाउचर है उसमें ये वाला व्यू आना चाहिए। ओके, ये वाले व्यू से आप एंटर करोगे, अदरवाइज दूसरे भी तरीके हैं, लेकिन अभी मैं इसी में एक्सप्लेन करूंगा आपको कि कैसे एंट्री करोगे। तो Amazon का जो लेजर है वो आपको कैसे क्रिएट करना है, Amazon रहेगा आपका सन्ड्री डेटर। यहाँ पे maintain balance bill by bill मैंने यस रखा हुआ है, आप चाहो तो इसे नो भी रख सकते हो। ओके, चलिए देन Amazon का जो भी मेलिंग एड्रेस है वो सारी चीज़ें आप प्रैक्टिकल वे में चीज़ें कर रहे हो तो सारी चीज़ें आपको बतानी है, अदरवाइज इसे छोड़ना है। अब ये जो भी Amazon का मीन्स Amazon ECO है हमारा, वो हमारे ही स्टेट में फॉल करता है, तो हम गुजरात ही ले लेंगे यहाँ पे। देन उसका जो रजिस्ट्रेशन टाइप है वो रेगुलर रहेगा, उसका जीएसटी नंबर आपको डालना है। Then set alter GST detail में आपको यस करना है। और तीसरे वाला जो ऑप्शन है इज़ ई-कॉमर्स ऑपरेटर, क्या ये ई-कॉमर्स ऑपरेटर, तो तो हाँ Amazon एक ई-कॉमर्स ऑपरेटर है, तो इसे यस करेंगे। और बाकी की डिटेल जो आप देख रहे हो वैसे आपको बताना है और सिंपली इसे एक्सेप्ट कर लेना है। जैसे आप इसे एक्सेप्ट करोगे देन ये वाला एक पार्टी डिटेल वाला जो मेनू है वो आपको नज़र आएगा, जहाँ पे Amazon आपका बिल टू, आप बिल किन को बना रहे हैं तो Amazon को, और फिर यहाँ पे आपको मेंशन करना पड़ेगा कि जो पार्टी को आप माल बेच रहे हो, मीन्स देखिए एक तो आप माल बेच रहे हो, आप सप्लायर हो, कोई माल रिसीव कर रहा है वो रिसिपिएंट है। ओके, तो रिसिपिएंट की डिटेल यहाँ पे जाएगी और Amazon है वो ECO है, वो बीच में काम करेगा। ओके, तो जिस किसी को आप माल बेच रहे हो, ओके, वो पार्टी का एड्रेस आपको यहाँ पे डालना है। और अगर वो पार्टी रजिस्टर्ड पर्सन है तो आपको उसका लेजर बनाना पड़ेगा। ओके, वो पार्टी अगर रजिस्टर्ड पर्सन है तो आपको उसका लेजर बनाना पड़ेगा। जैसे हमने एक्स वाई जेड स्टोर को माल बेचा है लेकिन वो एक रजिस्टर्ड पर्सन है, तो उसकी डिटेल आप यहाँ पे कैसे प्रोवाइड करोगे, तो देखिए उसका जो लेजर है, मैं आपको लेजर बताता हूँ उसका लेजर हमने कैसे क्रिएट किया है। जस्ट अ मिनट, चलिए, तो ये जो है पार्टी, क्या नाम था, X Y Z store, okay, इनको माल बेचा है तो देख लीजिए उनका लेजर आप कैसे बनाओगे। ऑल्टर सी करोगे, वहाँ पे एक्स वाई जेड स्टोर यहाँ पे मेंशन करोगे, उनका नाम जो भी है, इसको भी रखेंगे सनरी डेटर में। बाकी की डिटेल जैसे Amazon का हमने लेजर बनाया था वैसे ही बनाना है। सिंपली ये वाला जो ऑप्शन है सेट ऑल्टर जीएसटी डिटेल, उस पर आपको नहीं जाना है, लेकिन उसका जो रजिस्ट्रेशन टाइप है वो रेगुलर है या जो भी है वो बताना है, और उसका जीएसटी नंबर भी आपको डालना है। हालांकि मैंने यहाँ पे जीएसटी नंबर एंटर नहीं किया गया है क्योंकि ये मैं आपको डेमो बताने के पर्पज़ से ही ये सारी चीज़ें कर रहा हूँ। तो ये कुछ इस तरह से इसका लेजर बनेगा। जैसे लेजर क्रिएट हो जाएगा तो एक्स वाई जेड स्टोर यहाँ पे आ जाएगा, मेलिंग नेम में मिल जाएगा। अगर ये रजिस्टर्ड पर्सन नहीं है तो कैसे एंट्री करना है, वो दूसरी एंट्री जो रजिस्टर्ड नहीं है, अनरजिस्टर्ड पर्सन को बेच रहे हैं, वो भी हम बताएंगे। देखिए उसका जीएसटी नंबर अगर होगा तो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा, आप अगर एंटर करोगे तो। अगर प्रैक्टिकल वे में कर रहे हो तो ये करना पड़ेगा आपको। Then place of supply Gujarat है, ओके। अब यहाँ पे एक लेजर हमारा बनेगा सेल्स जीएसटी। अब ये कैसे बनाना है आपको, तो ये इसका लेजर कुछ इस तरह से होगा, सेल्स जीएसटी, उसका अकाउंट रहेगा सेल्स, जीएसटी एप्लीकेबल में एप्लीकेबल रखना है, set alter GST detail no रखना है, और यहाँ पे हम बता देंगे गुड्स, क्योंकि हम Amazon के थ्रू गुड्स बेच रहे हैं। बस इतना ही कुछ करना है, यहाँ पे कोई भी जीएसटी आपको नहीं लगाना है। जब आइटम आप क्रिएट करते हो, जैसे हमने यहाँ पे फर्नीचर का लेजर क्रिएट किया, तो फर्नीचर का लेजर जैसे आप कोई भी आइटम आप क्रिएट करोगे तो आइटम में ही आपको अगर कैटेगरी बनाना चाहते हो तो यहाँ से अंडर आप कैटेगरी बना सकते हो, अदरवाइज हमने ऐसे ही छोड़ा है। यहाँ पे आप यूनिट डाल दोगे, यूनिट का भी आपको पता है कैसे बनाना है, तो यूनिट बना लोगे। देन जीएसटी एप्लीकेबल, यहाँ पे सेट ऑल्टर जीएसटी डिटेल में आप यस करोगे। देन यहाँ पे एचएसएन नंबर आपको अगर एप्लीकेबल है तो वो डालना है, देन टैक्सेबल यहाँ पे डालना है, और 18% ये वाली प्रोडक्ट पे लगता है फर्नीचर पे, समझ लीजिए आप जो बेच रहे हो उसके ऊपर 18%। तो आइटम में हमने जीएसटी रेट बता दिया, यहाँ पे गुड्स डाल देंगे और इसे एक्सेप्ट कर लेंगे। अब फर्नीचर है उसकी चार क्वांटिटी हमने बाय की है, हर एक की वैल्यू फिफ्टी थाउजेंड है, तो टोटल मिला के दो लाख का हमारा बिल हो जाएगा। टैक्सेबल जो मीन्स वैल्यू होगी वो दो लाख हो जाएगी। अब उसके अंदर सी जी एस टी लगाएंगे तो देखिए सी जी एस टी कैसे क्रिएट करना है। सी जी एस टी, सी जी एस टी मैं बता दूंगा, वैसे ही एस जी एस टी आपको क्रिएट करना है। ओके, तो सी जी एस टी डाल देंगे। देन ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस, उसका ग्रुप रहेगा, यहाँ पे जी एस टी रहेगा, यहाँ पे सेंट्रल टैक्स रहेगा। बाकी की डिटेल को आपको ऐसे ही छोड़ना है और एक्सेप्ट करना है। तो आपको जो भी नाइन परसेंट के हिसाब से जो भी सी जी एस टी होगा वो यहाँ पे अपने आप मिल जाएगा, और वैसे ही S G S C S T create करोगे ये भी मिल जाएगा आपको। तो इस तरह से समझ लीजिए कि हमने पहली जो हमारी प्रोडक्ट है वो बेची है। आप जितनी भी प्रोडक्ट बेच रहे हो इस तरह से आपको एंट्री करनी है। ओके, फिर क्या करना है वो भी बताएंगे, लेकिन पहले देख लें कि अनरजिस्टर्ड पर्सन को अगर सेल कर रहे हो तो कैसे। अब यहाँ पे हमने बिल वाइज डिटेल यस रखी हुई थी, जब आपने Amazon का अकाउंट बनाया तो आपने देखा होगा कि यहाँ पे बिल वाइज डिटेल यस थी।
ओके, तो यहाँ पे हम बताना चाहते हैं कि जो भी हमारा बिल बने उसका हर एक बिल का एक रेफरेंस नंबर जनरेट होना चाहिए। तो यहाँ पे हमने ये जो बिल बनाया उसका दो नंबर ले लिया। ओके, ये दो नंबर का बिल है मीन्स हमारा उसका रेफरेंस नंबर दो दे दिया हमने और टोटल वैल्यू है दो लाख छत्तीस हज़ार और ये हमने एक रजिस्टर्ड पर्सन को माल बेचा था थ्रू Amazon. तो इसे एक्सेप्ट कर लेंगे, चलिए इसे नो कर देंगे। देन दूसरा जो हमने प्रोडक्ट बेचा है उसकी डिटेल यहाँ पे आपको मिल जाएगी। दूसरे प्रोडक्ट में भी हमारे पास Amazon ही है, लेकिन जब Amazon को हम माल Amazon थ्रू माल बेच रहे हैं तो हो सकता है कि वो रजिस्टर्ड पर्सन भी हो और अनरजिस्टर्ड पर्सन भी हो। पहली हमारी जो डिटेल थी वो रजिस्टर्ड पर्सन की थी, अभी दूसरी डिटेल है उसमें ये जो पर्सनालिटी है राज, वो अनरजिस्टर्ड पर्सन है। ओके, तो यहाँ पे नेम डाल देंगे जिसको माल बेच रहे हैं वो, और उसका जो भी बाकी डिटेल है वो आप आगे जैसे काम किया वैसे ही करना है। Then Gujarat place of supply, इसका भी सेल्स जीएसटी जैसे हमने अगली वाली जो एंट्री की थी वैसे ही करना है। अब मोबाइल को भी यहाँ पे मोबाइल बेचा है हमने, तो मोबाइल एक क्वांटिटी बेची है, उसका यूनिट वगैरह यहाँ पे जीएसटी डिटेल येस करेंगे और यहाँ पे एचएसएन नंबर और टैक्सेबल रहेगा ये, और 12% के हिसाब से इस पर टैक्स रेट लगाया जाएगा। तो हमने आइटम में टैक्स रेट एप्लीकेबल कर दिया है जीएसटी का। अब एक क्वांटिटी हमने बेची है पचास हज़ार की, उसकी वैल्यू है तो फिफ्टी थाउजेंड, और उसके ऊपर अब जब सी जी एस टी और एस जी एस टी जोड़ लोगे तो वो हो जाएगा fifty six thousand total value, means invoice value होगी हमारी फिफ्टी सिक्स थाउजेंड। और ये वाला जो रेफरेंस नंबर है वो पहले वाला है, मीन्स ये पहला बिल है, वो दूसरा बिल था। ओके, तो अनरजिस्टर्ड पर्सन को हमने माल बेचा और रजिस्टर्ड पर्सन को भी माल बेच दिया है। तो हमने पहले तो क्या किया कि जो हमारी जो भी बिकवाली है वो उसकी एंट्री आपको करनी है। अगर रजिस्टर्ड पर्सन को बेचा है तो कैसे करना है, अनरजिस्टर्ड पर्सन को बेचा है तो कैसे करना है, वो हमने बता दिया। अब क्या होगा कि Amazon जब क्या करेगा, Amazon आपको पेमेंट करेगा या पेमेंट से पहले आपको वो अपना बिल प्रोवाइड करेगा, उसका कमीशन वगैरह जनरेट हो रहा होगा तो उसकी डिटेल। तो Amazon आपको क्या भेजेगा, एक रिसीट भेजेगा या एक वाउचर भेजेगा, जो समझ लीजिए कि एक तरह का बिल है आपके लिए, क्योंकि Amazon भी उसके ऊपर कुछ कमीशन चार्ज करेगा, जिसे वो closing fees, referral fees, handling fees के नाम से वो अपने उसे आइडेंटिफाई करता है। ओके, अब आपको क्या करना है कि जब भी Amazon आपको ये बिल जनरेट करके देता है उनके कमीशन का, और साथ ही साथ पेमेंट भी करेगा वो, तो वो दोनों की डिटेल कैसे करनी है। तो जैसे पहले बिल मिलता है हमें जिसमें उसके कमीशन की डिटेल है, क्लोजिंग फ़ीस इतनी रहेगी, रेफरल फ़ीस इतनी रहेगी, हैंडलिंग फ़ीस, फिर Amazon के थ्रू हम बेच रहे हैं तो वो वाले केस में Amazon उसके ऊपर टीसीएस लगाएगा, क्योंकि जो भी ईसीओ होगा, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर, उनको बताया गया है कि आपको टीसीएस काटना पड़ेगा 0.5% के हिसाब पे। जो भी टैक्सेबल वैल्यू का आपके थ्रू सप्लाई होगा उसके ऊपर 0.5% के हिसाब से आपको सी जी एस टी और एस जी एस टी पे करना पड़ेगा, और अगर आई जी एस टी पे कर रहे हो तो वो वाले केस में वन परसेंट पे करना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं वो एंट्री कैसे करेंगे। तो समझ लीजिए आपने Amazon के थ्रू माल तो बेच दिया, अब Amazon उसकी जब पेमेंट करेगा या आपको ये वाला जो बिल आपको प्रोवाइड करेगा, तो पहले क्या करना है, आपको जनरल वाउचर में आना है।
और जनरल वाउचर में जाके यहाँ पे ऑल्टर जे प्रेस करना है, start state adjustment. Okay, alter J press करोगे, यहाँ पे जीएसटी पिक करोगे, यहाँ पे increase of input tax credit, क्योंकि एक तो जो Amazon उसका कमीशन होगा, closing fees, referral fees, handling fees, उसके ऊपर सीजीएसटी एसजीएसटी भी लगेगा। ओके, वो भी हमें सर्विस ही दे रहा है। और साथ ही साथ जो भी आपकी टैक्सेबल वैल्यू है जो आप सप्लाई कर रहे हो उसके ऊपर वो 0.5% के हिसाब से सीजीएसटी और एसजीएसटी भी काटेगा। तो वो वाले केस में आपका इनपुट टैक्स क्रेडिट ही बढ़ने वाला है, तो आपको वो मेंशन करना है यहाँ पे। देन टीसीएस एडजस्टमेंट वाला ऑप्शन आपको पिक करना है। अब क्या करेंगे, सिंपली एंट्री करेंगे। पहले जो भी क्लोजिंग फीस है, क्लोजिंग फीस का लेजर क्या रहेगा चलिए मैं बता देता हूँ। देखिए क्लोजिंग फीस होगा, उसका इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस उसका ग्रुप रहेगा, एप्लीकेबल रखेंगे यहाँ पे। देन सर्विसेज, यहाँ पे सर्विसेज रखेंगे बस, बाकी और कुछ चीज़ें नहीं करनी। तो वो तीन हज़ार है, हम अप्रोक्स फिगर ले रहे हैं, कोई भी फिगर हो सकती है। Amazon का अगर रियल बिल होगा तो उसमें आपको वैल्यू मेंशन होगी। तो ये तीन हज़ार है। वैसे ही रेफरल फीस का भी, वो भी इनडायरेक्ट एक्सपेंस है, उसका भी बना है, वो भी तीन हज़ार है सपोज। और हैंडलिंग फीस, तो समझ लीजिए तीनों जो फीस वो चार्ज करता है Amazon हमारे पास से ये सर्विस प्रोवाइड करने के बदले में, तो वो टोटल मिला के नौ हज़ार है। अब ये नौ जो हज़ार है उसके ऊपर वो C G S T S G S T लगाया तो वो हमारे लिए तो इनपुट रहेगा, इसलिए उसे डेबिट करेंगे। एस जी एस टी हम बनाएंगे जैसे ऑलरेडी हमारा बना हुआ है। फिर यहाँ पे आपने जैसे ये टी सी एस का एडजस्टमेंट किया है उसकी वजह से ये वाला एक मेनू आएगा जहाँ पे आपको बताना है कि 9% के हिसाब से 9000 पे 9% सी जी एस टी लगेगा। यहाँ पे एस जी एस टी है, एस जी एस टी 9% और सी जी एस टी 9%, तो 9% हम यहाँ पे ले लेंगे। और जो भी वैल्यू होगी closing fees, referral fees, handling fees, तो उसकी वैल्यू डाल देंगे हम, टैक्सेबल वैल्यू तो ये डाल देंगे। देन मैन्युअली आपको एंटर करना पड़ेगा ये जो 9000 है उनकी जो फीस है उसके ऊपर 9% के हिसाब से कितना बनता है, तो हमने 810 मेंशन किया। फिर वैसे ही सी जी एस टी को भी डेबिट कर लेंगे इसी तरह से। देन आपको T C S on C C G S T, okay, यहाँ पे टी सी एस वो काटेंगे 0.5% के हिसाब से। देखिए वो कैसे बनेगा, तो हम लेजर बनाएंगे T C S on C G S T. अब ये सी जी एस टी का क्रेडिट के साथ भी मैच करना है तो इसका जो लेजर रहेगा उसका ग्रुप रहेगा duties and taxes, G S T के अंदर फॉल पड़ेगा और ये सेंट्रल टैक्स के अंदर ही इसको भी लेना है। देन सिंपली ये यस यस करके इसको एक्सेप्ट कर लेना है। और यहाँ पे बताना है 0.50% ऑफ टैक्सेबल वैल्यू। देखिए हमने पचास हज़ार का मोबाइल बेचा था, टैक्सेबल वैल्यू लेनी है यहाँ पे। पचास हज़ार का मोबाइल था और दो लाख का फर्नीचर था, टोटल मिला के दो लाख पचास हज़ार की जो टैक्सेबल वैल्यू है उसके ऊपर Amazon 0.50% के हिसाब से सी जी एस टी और एस जी एस टी काटेगा। तो ये हम मेंशन करेंगे। फिर ढाई लाख का जो भी 0.50% के हिसाब से जो वैल्यू होगा वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। देन टी सी एस का भी वैसे ही लेजर बनाया और, और वो रहेगा सेंट्रल टैक्स के अंदर, और उसका भी यहाँ पे 0.50% के हिसाब से ढाई लाख पे बारह सौ पचास का वो टी सी एस यहाँ पे मेंशन करना है। अब ये जो पूरी वैल्यू है वो पूरी वैल्यू को हम Amazon को क्या कर देंगे, क्रेडिट कर देंगे, क्योंकि Amazon हमारा डेटर था, लेकिन अब ये कुछ चीज़ें हैं वो Amazon हमारे पास से मांग रहा है, तो वो वाले केस में हमारा जो डेटर है वो डेटर घटेगा तो उसको क्रेडिट किया जाएगा, तो Amazon को हम क्रेडिट करेंगे। मीन्स इतनी वैल्यू Amazon को अब हमें नहीं प्रोवाइड करनी है। तेरह हज़ार एक सौ बीस। अभी तेरह हज़ार एक सौ बीस में भी क्या करेंगे कि जब आप एंटर करोगे, जब Amazon जैसे पिक करोगे तो आपको पूछा जाएगा कि इसको क्या एडजस्ट करना चाहोगे आपके बिल के सामने, तो मैंने बोला हाँ, अगेंस्ट रेफरेंस नंबर और आधी जो वैल्यू होगी मीन्स तेरह हज़ार एक सौ बीस है तो छः हज़ार पाँच सौ छः हज़ार पाँच सौ साठ होना चाहिए। ओके, छः हज़ार पाँच सौ साठ हम पहले वाले बिल के सामने हम एडजस्ट करेंगे और दूसरा वाला जो बिल है ओके उसके सामने हम एडजस्ट करेंगे छः हज़ार पाँच सौ साठ, तो आधी आधी वैल्यू हम एडजस्ट कर लेंगे। ओके, अब एंटर करेंगे, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और एंटर करेंगे। तो ये जो Amazon के थ्रू हमें जो डिटेल मिली होगी वो भी हमने उसकी डिटेल जर्नल में डाल दी। कैसे डालनी है हमने बता दिया आपको। अब Amazon पेमेंट भी करेगा तो Amazon जो पेमेंट करेगा वो रिसीव वाउचर में होगा। Amazon जो पेमेंट करेगा वो हमें बैंक में मिलेगा, तो बैंक को डेबिट करेंगे और Amazon को क्रेडिट कर लेंगे, क्योंकि अब Amazon के पास कुछ भी लेना बनता नहीं है। तो अब Amazon के पास कितना बचा होगा, तो यहाँ पे वैल्यू बताई है दो लाख अट्ठाईस अठहत्तर हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये उसे पे करने हैं टोटल, तो वो पे करेगा और दोनों जो बिल है उसको यहाँ पे एडजस्ट कर लेंगे। ओके, पहले वाला बिल है उसके अंदर कितना बाकी है फोर्टी नाइन थाउजेंड समथिंग वो डाल देंगे, और दूसरा जो है उसके अंदर भी जो पूरी वैल्यू है वो डाल देंगे। तो दो लाख अठहत्तर हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये हम एडजस्ट कर लेंगे और वो अमाउंट हमें मिलेंगी बैंक अकाउंट में। तो ये वैल्यू यहाँ पे डालेंगे। ये कुछ कैसे हमें ये अकाउंट में क्रेडिट हुआ है तो ये डिटेल आप बता सकते हो अगर आप चाहो तो यहाँ से कि कैसे ये डिटेल ई ट्रांसफ़र हुआ है, चेक से मिला है, जो भी मीन्स ई ट्रांसफ़र ही हुआ होगा तो आपको बताना है। वैसे यहाँ पे ये पिक करना चाहिए ई ट्रांसफ़र, ओके, और इसे एक्सेप्ट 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 कर लेना है। तो ये हो गई आपकी एंट्री। तो ये चार तरह की आप एंट्री करोगे। अब क्या होता है कि आपको बैलेंस शीट देखनी है। बैलेंस शीट देखोगे तो क्या होगा, जैसे ये लास्ट वाली एंट्री है वो मुझे एक्सप्लेन करनी पड़ेगी आपको, ये वाली बारह सौ पचास की। ओके, तो समझ लीजिए ये एंट्री को मैं डिलीट कर देता हूँ क्योंकि कुछ चीज़ें मैं समझाना चाहता हूँ आपको, तो इसे डिलीट कर दिया मैंने। अब क्या करेंगे, जैसे हम बैलेंस शीट में जाएंगे, जस्ट अ मिनट, जैसे हम बैलेंस शीट में जाएंगे और ऑल्टर एफ वन करेंगे, देखिए सैंतीस हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये हमारा ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस पे करना बनता है। लेकिन आप जब इसके अंदर जाओगे तो यहाँ पे आपको चालीस हज़ार नज़र आ रहे हैं, मीन्स क्रेडिट साइड पे आपको पे कितना करना है चालीस तीन सौ अस्सी, लेकिन आपने डेबिट किया था जो सी जी एस टी के ले, लेजर के मीन्स सी जी एस टी उसका ग्रुप रखा हुआ था, सेंट्रल टैक्स और स्टेट टैक्स, और T C S on C G S T and T C S on S G S T, ये लेजर बनाए थे तो वो डेबिट किए थे। अब यहाँ पे तो क्या कर रहा है टैली, क्या कर रहा है, आपको यहाँ पे जो फिगर दे रहा है वो उसे मीन्स सेटअप करके दे रहा है, लेकिन जब हम लेजर के अंदर एक्सेस करते हैं तो ये बारह पाँच सौ बारह सौ पचास रुपये यहाँ पे हमें डेबिट में नज़र आते हैं। तो कुछ ऐसा किया जाए कि ये इसके साथ यहीं पे एडजस्ट हो जाए। ओके, ये जो वैल्यू है सैंतीस हज़ार आठ सौ अस्सी वो हमें यहाँ पे ही नज़र आ जाए, यहाँ पे इसको जोड़ के। ओके, तो अब क्या करेंगे कि इसको एडजस्ट कर लेंगे। एडजस्ट कैसे करेंगे कि देखिए ये टीसीएस और सीजीएसटी है वो डेबिट है और ये एसजीएसटी भी डेबिट है, तो ये दोनों को क्रेडिट करेंगे और सीजीएसटी एसजीएसटी को डेबिट कर देंगे। उससे क्या होगा कि ये जो वैल्यू है उसके साथ जुड़ जाएगी, इसके साथ जुड़ जाएगी और ये जो फिगर आपको बाहर नज़र आ रही है वो आपको सीधी ही यहाँ पे नज़र आएगी। देखिए कैसे करते हैं, तो बारह सौ पचास रुपये है। ओके, चलिए जनरल वाउचर में जाएंगे हम। जनरल वाउचर में जाने के लिए आपको एफ सेवन प्रेस करना है। आप जनरल में चले गए। अब डेबिट क्या करेंगे, सी जी एस टी। ओके, वो बारह सौ पचास यहाँ पे सी जी एस टी को हम क्या कर लेंगे, डेबिट कर लेंगे। वैसे ही यहाँ पे डेबिट क्या करेंगे, S C S C G S T, sorry C G S T को भी डेबिट कर लेंगे बारह सौ पचास। तो मीन्स इसका मतलब क्या हुआ, बारह सौ पचास है वो सी जी एस टी और एस सी एस टी में से घट गए। देखिए अठारह हज़ार नौ सौ चालीस हो गए। ओके, उसमें से घट गए, लेकिन सामने हम क्रेडिट जैसे करेंगे तो बारह पचास फिर से जुड़ जाएंगे। और जो आ, ये वाला लेजर है, कौन सा वाला, टीसीएस ऑन सीजीएसटी वाला लेजर है, वो वैनिश हो जाएगा और वो उसके सीजीएसटी के अंदर ही जुड़ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे मैं बारह सौ पचास जैसे डालूंगा, देखिए बारह सौ पचास, देखिए यहाँ पे बारह सौ पचास बैलेंस है, लेकिन जैसे एंटर करूँगा तो अब ये नहीं रहेगा। देन वैसे ही T C S S G S T भी डाल देंगे, क्योंकि ये दोनों को एडजस्ट करना है हमें। T C S S G S T को भी डाल देंगे और ये भी बारह सौ पचास जैसे डालोगे तो अब देखो एंटर करेंगे, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे। अब हम जाके बैलेंस शीट में देखेंगे, देखिए बैलेंस शीट में हमें जो ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस बता रहा है वो सैंतीस हज़ार आठ सौ अस्सी है। अब आप देखोगे यहाँ पे जो फिगर है सैंतीस हज़ार आठ सौ अस्सी, इससे क्या होगा कि ये हमें थोड़ा खटकेगा नहीं, ये हमें पता चल गया। अब ये क्या कब करना है कि जब आपको आईटीसी मिलेगी, जब दूसरे महीने में, जैसे अप्रैल की एंट्री है तो मई में जब भी Amazon अपना रिटर्न फाइल करेगा तो वहाँ पे वो बताएगा कि हमारा सीजीएसटी और एसजीएसटी आठ सौ दस रुपये जो हमने हमारी सर्विसेज, जो हमारी क्लोजिंग फ़ीस है, हैंडलिंग फ़ीस है, रेफरल फ़ीस है, उसके ऊपर जो आठ सौ दस रुपये हमारा सीजीएसटी एसजीएसटी तो बनता था, वो वो तो एडजस्ट हो गया। ओके, लेकिन एडजस्ट होना कौन सा बाकी थी, डेबिट किया था हमने TCS on CGST and TCS and SGST, वो डेबिट किया था तो उसको हमने एडजस्ट कर लिया। वो पहले से भी आप एडजस्ट कर लोगे तो जब आपको मई में आईटीसी मिलेगी तो वो वक्त पे आपको ये एडजस्ट करना नहीं रहेगा। ओके, और अपने आप ही आपको पता चल जाएगा कि टोटली हमें टैक्स कितना पे करना है, अठारह हज़ार नौ सौ चालीस। और इन रियल जब आप पेमेंट करोगे G S T R two B में आप जाओगे, देखिए जी एस टी आर का वो भी देख लेते हैं हम।
ओके, डिस्प्ले में जाएंगे, देन स्टैट्यूटरी रिपोर्ट हमारा जीएसटी रिपोर्ट में जाएंगे और थ्री बी जब फाइल करते हैं अप्रैल का आप, ओके, अप्रैल का जब आप फाइल करोगे तो देखिए ये आपको बता रहा है फोर्टी टू थाउजेंड। ओके, तो ये फोर्टी थाउजेंड आपको बता रहा है, लेकिन ये जो रिटर्न है नॉट रिलेवेंट अभी बताया गया है। हम देख लेते हैं नॉट रिलेवेंट क्यों बताया है। ओके, एक तो ये वाली एंट्री है आपकी, ये तो रिलेवेंट है ही नहीं। ये वाली एंट्री है वो एडजस्ट किया था, जो एडजस्ट किया था वो यहाँ पे नहीं बता रहा है थ्री बी में। ओके, ये जो एडजस्टमेंट है वो यहाँ पे नहीं बता रहे हैं, लेकिन जब आप रिटर्न फाइल करोगे G S T R three B का तो पोर्टल पे क्या होगा, पोर्टल पे आपको जो चीज़ें नज़र आएगी, पोर्टल पे आपको जो चीज़ें नज़र आएगी वो पोर्टल पे क्या होगा कि आपने जो भी माल बेचा है, जैसे बयालीस हज़ार की आपकी यहाँ पे पेमेंट तो करना है बयालीस हज़ार का। आप बयालीस हज़ार में आप देखोगे, ये वाली एंट्री में आप डिटेल में जाओगे तो बयालीस हज़ार में आपको पेमेंट कैसे करनी है, इक्कीस हज़ार की आपको S C S T पे करनी है और इक्कीस हज़ार की सी जी एस टी पे करनी है। अब इसके सामने ये जो इक्कीस हज़ार आपको पे करने हैं उसमें आठ सौ दस रुपये का तो आपको आई टी सी मिलेगा। जब Amazon G S T R one file करेगा तो मई में आपको आठ सौ दस का आई टी सी मिल जाएगा। तो समझ लीजिए आपका जो इक्कीस हज़ार है, अगर आप कैलकुलेटर पे भी ये कैलकुलेट करके देखो कि इक्कीस हज़ार का आपका सी जी एस टी बन रहा है और अगले महीने आपको आई टी सी क्लेम करनी है, जो Amazon जब भी अपना return G S T R one file करेगा एक सौ आठ सौ दस रुपये और बारह सौ पचास भी आपको मिलेगा जो अब टी सी एस उन्होंने काटा होगा सी जी एस टी पे। ओके, ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से तो बारह सौ पचास भी आप उसमें घटा लोगे तो वो आपका जो वैल्यू होगा वो वैल्यू हो जाएगा अठारह हज़ार नौ सौ चालीस, आई थिंक मुझे जहाँ तक पता है अठारह हज़ार नौ सौ चालीस रुपये होने चाहिए। और वो आप मीन्स क्रेडिट क्लेम कर लोगे। ओके, और जब वो क्रेडिट आप क्लेम करोगे तो वो वाले केस में आपको जो रिटर्न फाइल करोगे और तो रिटर्न फाइल करते वक्त आपको जो टैक्स पे करनी है वो सैंतीस हज़ार आठ सौ अस्सी ही होगी। ओके, अठारह हज़ार नौ सौ चालीस आपके बनते हैं सी जी एस टी के और उसको एस जी एस टी के साथ जोड़ लोगे तो सैंतीस हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये आपको टैक्स पे करना है। उस वक्त पे आपको ये सेटअप नहीं करना पड़ेगा। ओके, आपने पहले से ही ये चीज़ें करके रखी हो तो अगले महीने में ये जो कैरी फॉरवर्ड होगा वो सैंतीस हज़ार आठ सौ, अब सैंतीस हज़ार आठ सौ अस्सी आपको टैक्स पे करना है। वो कैसे पे करोगे आप, तो आप बैंक से इसे पे करोगे या फिर कैश से पे करोगे। तो चलिए इसकी पेमेंट की एंट्री भी हम करके देख लेते हैं। ये जो भी टैक्स है वो मई में आप पे करोगे तो एफ टू करके हम डाल देते हैं यहाँ पे बीस पाँच, क्योंकि बीस पाँच लास्ट डेट होती है रिटर्न फाइलिंग की, तो बीस पाँच हम डाल देंगे। जस्ट अ मिनट।
ओके, पेमेंट में चले जाएंगे और यहाँ पे हम डेट एंटर करेंगे बीस पाँच दो हज़ार तेईस। अब ये इसलिए एंटर नहीं हो रही होगी क्योंकि हमारा जो पीरियड है वो आई थिंक चेंज हो गया होगा। देख लेते हैं, यहाँ पे तेईस से चौबीस बता रहा है, तो अब ये एंट्री क्यों नहीं हो रही है। एफ फाइव में जाएंगे, यहाँ पे डेट डाल देंगे। देखिए बीस पाँच, इसलिए कि बीस पाँच डेट ये हमारा एजुकेशनल वर्जन है। मेरे पास रजिस्टर्ड टैली ए आर पी है लेकिन ये वाला रजिस्टर्ड नहीं है, तो इसमें डेट चलिए एक पाँच डाल देते हैं। आपको बीस पाँच को जब आप रिटर्न फाइल करते हो वो डेट डालनी पड़ेगी, एक पाँच मैं ले लेता हूँ। और यहाँ पे जो भी पेमेंट है, ओके, टैक्स की जो पेमेंट है, टैक्स की पेमेंट करनी है तो वो वाले केस में सी जी एस टी में यहाँ पे डाल दूँगा और जो भी अठारह हज़ार नौ सौ चालीस उसका पेमेंट होगा और एस सी एस टी का भी पेमेंट हो जाएगा अठारह हज़ार नौ सौ चालीस। और ये जो टोटल वैल्यू है वो हम बैंक से पेमेंट करेंगे, तो जब भी बैंक से पेमेंट होगा इसको एंटर करेंगे। आ, आपको यहाँ पे डाल देना है कि किस तरह से आपने जैसे ही ट्रांसफ़र कर दिया है तो ये डिटेल डालोगे और देखिए ये एंट्री हमने कर ली। अब आप बैलेंस शीट में जाओगे तो आपका जो टैक्स है वो टैक्स आपको नज़र नहीं आएगा क्योंकि टैक्स बनता नहीं, हमने पे कर दिया। तो इस हिसाब से आपको अगर Amazon या Flipkart के थ्रू आप मीन्स अपना सप्लाई करते हो गुड्स का, तो वो वाले केस में आप इस तरह से एंट्री कर पाओगे। तो आई थिंक के ये चीज़ें आपको जानने में काफ़ी यूज़फुल रहेगी। अगर आपको भी रिटर्न फाइल करना है या फिर इनकी टैली में एंट्री करनी है तो ये कुछ चीज़ें बताई है वो आपको ज़रूर से हेल्पफुल रहेगी। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you so much.